हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखेंगे स्लीव्स एंड प्लेट्स डालना रेडीमेड kurte में। रेडीमेड kurte में कैसे प्लेट्स डालते हैं, कैसे इस बाजू को लगाते हैं ओपन करके, पूरी सिलाई खोल के हम ये सब सीखेंगे। और फिर और kurte में प्लेट्स कैसे डालते हैं, उस प्लेट डालने से कितनी अच्छी हमारे kurte में फिनिशिंग आती है। ये देखिए गाइस, ये हमने प्लेट, हमने बाजू को खोल लिया है। बाजू को हमें बाहर की तरफ़ सीधा करके ही रखना है, ऐसे ही जैसे ये रखी हुई है। ओके, फिर जो इसके सेंटर का जो पार्ट होता है वो आपको शोल्डर के सेंटर से अटैच करके अंदर की तरफ़ अंदर की तरफ़ ले लेना है। ये ऐसे अंदर की तरफ़ जब आप फोल्ड करेंगे तो दोनों पार्ट्स आपको सीधे ही लगेंगे। जब अंदर फोल्ड करेंगे तो आपको उल्टे उल्टे, उल्टा लगेगा ये पार्ट। तो ऐसे आपको एकदम अटैच करके इसमें सिलाई करनी है। बाजू को जब आप सीधा करेंगे तो वो एकदम सीधे की तरफ़ ही नज़र आएगी। याद रहे कि बाजू को बाहर की तरफ़ से अंदर की तरफ़ फोल्ड करना है। ओके, ये आपको एकदम किनारे पे इसमें भी वैसे ही सिलाई लगानी जैसे आपको लगाते हैं अंदर की तरफ़ से, बाहर की तरफ़ से नहीं लगानी। जब आप इसको सीधा करेंगे तो इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा, एज इट इज़ जैसे इसमें पहले से ही बाजू लगी हुई थी। ओके गाइस, ये आपको ऐसे ही नज़र आएगी जब आप सिलाई लगाएँगे इसमें तो ये आपको बिल्कुल रेडीमेड kurte की तरह ही लगेगी कि आपने रेडीमेड kurte में ही kurte को ठीक किया ही नहीं, ये पहले से ही ऐसे ही सिर्फ लगी हुई आई थी, ये आपको ऐसा लुक देगी। ओके, आपको ऐसे ही अंदर की तरफ से इसको फोल्ड करना है और फिर इसको इसमें सिलाई लगानी है। अब मैं आपको बताऊंगी कि kurte में प्लेट्स कैसे डालते हैं, कमर पे एंड चेस्ट की तरफ प्लेट्स कैसे डालते हैं, उससे kurte में कितना अच्छा लुक आ जाता है और कितनी अच्छी फिटिंग भी आती है। तो हमें kurte में कुछ ज़्यादा मेज़रमेंट नहीं लेना है प्लेट्स डालने के लिए। अगर हमें कमर में डालनी है तो हमें बीच के साइड के सेंटर से फाइव इंच की दूरी पर जितनी कमर होती है उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें प्लेट डाल सकते हैं, जहाँ पे आपको सूटेबल हो। वैसे तो प्लेट्स के कुछ मैं इंच नहीं लेती, नहीं मैं कुछ एकदम मेज़रमेंट लेती हूँ, मैं अपने तरीके से इसमें प्लेट डाल देती हूँ, इसलिए मैंने आपको भी ऐसे ही बताया है। And thank you.